आउज़ब लेहमिन शहित्वानिर राजीम बिस्मिल्लाहि राफमानिर रहीम असलामलेकम दोस्तों अमीद है आप लोग खेरियत से होंगे और मेरे चैनल से कुछ स्ख रहे होंगे दोस्तों जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं की है वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब करलें तक कि मेरी हर आने वाली वीडियो जो है वो आप लोगों तक पहुंच सके और आप लोग चर्थ वीडियो है वो MGT 101 Financial Accounting का जो हमारा quiz number 2 आया हुआ है उस सवाले से है कूज कुछ ऐसे है इसमें first question है in cost of goods sold statement the cost of material consumed is equal to के जो cost of material है वो किसके बरहबर हो थी इसमें first option है opening raw material inventory plus purchases minus ending inventory और second option है opening raw material inventory minus purchases plus ending inventory third option है ending raw material inventory plus opening material was minus purchases last में दिया हुए ending raw material inventory plus opening inventory or plus purchases तो दोस्तों इसमें first value option है उसमें होता भी यही है cost of goods sold statement पे opening inventory plus purchases और minus ending inventory तो हमारा जो first value है वो इसका ठीक जवाब होगा next question है जी second पे 25,000 है और last में जो है वो 2,85,000 है अब देखें cost of goods sold है वो हमारी बनती है कि हम opening inventory और plus करें उसके इंदर purchases और minus करें उसमें से closing तो हमारे पास आ जाता है अब इसके इंदर हमें cost of goods sold दिया हुआ है opening inventory दिया हुआ है और closing inventory दिया हुआ है और हमसे purchases बुचा गया अब देखें मैंने जो है इसका बैसे तो correct answer जो है वो हमारे पास बनता है 25,000 हजार अब उसको अमने चेक कैसे करना है कि that will be the correct answer of that question तो उसको चेक करने का तरीका ये है कि आप देखें हमारे पर purchases आ गई है opening stock की value हमें दी गई है और closing की भी दी गई है अब यहां पे 25,000 हजार आ रहा है इसमें अगर हम opening add करते हैं मतलब 25,000 है तो हमारे पास हो जाएगा 270 अगर हम 270 मैं से 25 माहिनाफ करते हैं तो फिर हमारे पास 2.45 बचता है तो इसलिए यह हमारा जो 3rd वाला है वो ठीक जवाब होगा अगर 3rd question है इस gross profit of ABC company is Rs. 16,500 and cost of goods sold Rs. 1,3,500 what will be the amount of net sale कि हमारी net sale जो है वो कितनी होगी अब इसमें 1st option है यहां पर हमें ग्राफ प्रफिट भी दिया गया और cost of goods sold भी दी गई है और हमसे net sale पूछेगी है कि net sale कितनी है अब net sale जो है उसमें cost of goods sold भी शामिल होती है और प्लस हमारा profit भी शामिल होता है तो हमारे पास net sale आती है हम दोनों values को add कर लेंगे अब देखें हमारे पास्ट जो ऑप्शन है वो हमारा इसका ठीक जवाब होगा नेक्स्ट केस्टन है जी is cost of sale is Rs. 60,000 income from sale Rs. 95,000 and operating expenses are 25,000 calculate the profit अब देखें हमारे पास्ट जो ऑप्शन है वो 10,000 है second 35,000 है third जो 55,000 है और last जो 60,000 है अब हमने करना क्या है हमारे पास net sale जी किया 95,000 उसमें पेखें cost of goods sold जो 60,000 है 60,000 माइनस कर देंगे तो बाकि हमरे पास इटिंग के 45,000 बच जाएगा 95 में से 60 हाँ जी ऐसा ही तो उसमें से फिर हम 25,000 निकाल देंगे तो यह 60 और 25 यह 85 हो गए तो जब हम 55,000 में हजार में से 85,000 निकालेंगे तो हमरे पास बाकि 10,000 बचे का अकाउट एंडा में छैसरे अकाउट हमि उसा कुछा। जाओट कारखिझ पास बाकि एंडाड एंडा यूट उस में सफरेड एंडाने तरह desarroll पास पर में जावर यालिम्रषट कर अप्राश्य हें पी सब्सक्राइब और क्रेडिट के सेल भी और कैश की परचेज और क्रेडिट की परचेज दोनों आती हैं तो इसलिए हमारा जो सफ्ट वला आंसर है वो इसका ठीक जवाब होगा नेक्स्ट कस्टना चीज असम और आरेस चेहजार पेड एज विज़ फारे रेट रेटी मशीन शूड़ बी डेबिट टू अब मशीन एक वेस्ट की जा रही है या उसको क्यों पार्ट वेस्ट है तो उसकी जो कॉस्ट है वो हम किस अकाउंट को डेबिट करेंगे तो इसमें की जा रही हुड है तो देखें हमें में कॉस्क पत्रकञ्ड कियों को में चैंड को चार्ड की जए गी तो भी कास्ट कोद सब्सक्रार माइंड को फीर चेर्ट का में सेतमें чистुर फैसंडर हम पैकर थेんなवीड फैसीमार लेकें स्चवर 98 को इस में फाइंड खर्थीर प्रे तो वो चीज़ें हमारी रत आफ आ रहे हैं तो जो जिवें जब हमारी रत काफ आती हैं तो वह कास्ट फूड वो चार्ज किया जाता है तो अगर यहां पर फ्राइड आउट वैठा आटा तो फिर हम आगे चार्ज करते हैं मतलब Operating Expensive में या Admin में चले जाते हैं तो यह यहा हैं वह कास्ट फूर्ड का इटम है इसलिए सारे के सारी जितने भी चीज़ें हैं वह हमारा जो जवाब है वह फूर्थ वाला आल अफ दी गिवन आप्शन आजाएगा जी नेक्स्ट कॉश्चन है कासरी कंके ऐा बैटरी बर को जब हम जमा करते हैं तो मरे पासे almost σ और जाएं अब तो इसमें 75,000 हमारे पास labor की cost है और over है F.O.H. जो है 40,000 है तो यह हमारे पास 1,25,000 बनता है तो यह थर्ड जो option है 1,25,000 है यह हमारा ठीक जवाब होगा The next question है जी what will be the debit if the business buy goods on credit from Mr. Ali कि Mr. Ali से purchase की हैं चीज़ें उधार पर purchase की हैं तो कौन सा account debit होगा purchase account है Mr. Ali का account है cash account and sale account है तो हमारा जो purchase account है वो मितलब हमारा debit होगा तो first वाला जो है वो हमारा इसका ठीक जवाब है Next question है जी under normal circumstances the balance carried down shown in the debit side of ledger account is gold तो यह हमारा debit side पर balance है मैंने वैसे तो debit balance पर लगाया हुँ लेकिन पर बनता credit balance है क्योंकि जो balance हमारा credit side पर होता है उसका हम debit balance कहते हैं और जो balance हमारा debit side में होता है उसका ही credit balance कहते हैं तो यहां पर हमें दिया गया कि हमारा जो balance है वह शान है जी debit side पर तो इसलिए हमारा credit balance होगा यहां पर वैसे debit side पर लगाया हो तो आप इसको correct कर लें हमारा वैसे credit balance होता है दोस्तो ये था हमारा quiz MGT 101 Financial Accounting के हवाले से उमीद है आप लोगों को इससे काफी help मी लेगी और अगर किसी को कुछिकन फीजन है वो मिर्फद काउंटेक्ट भी कर सकता है डिस्क्रिप्शन में में मेरा नंबर दिया हुए और अगर कोई बच्छा फाइनेंशल अकाउंटिंग पढ़ना भी चाता है और वो प्रेशान है तो प्रेशान होने की जरूरत नहीं है वो मुझसे पढ़ भी सकता है मैं टूशन देता हूँ और फिर उसके अगर उसकी एक मिनिम्म जो फीज मैंने रखी है वो फिर उसे चार्ज कर लेता हूँ थैंक्यू बरी मच्छ दॉफ्तर अलाफिव